एक चम्मच Masoor Dal को अगर आपने इस तरीके से अपने चेहरे के ऊपर लगा लिया तो ये आपकी डल बेजान स्किन के अंदर नई जान भर देगी, हमारी स्किन को भरपूर नमी देगी, जिससे हमारे चेहरे के ऊपर झुर्रियाँ या एजिंग का जो भी प्रोसेस चल रहा है वो स्लो हो जाएगा। दाग धब्बों को, डार्क स्पॉट्स को फेड्स आउट करके आपकी स्किन को ब्राइट बनाएगा, फ्लॉलेस बनाएगा। ये आपके चेहरे के ऊपर एक नेचुरल ब्लीच की तरह काम करेगा, जिससे चेहरे का कालापन दूर होकर चेहरे के ऊपर चमक आने लग जाएगी।
नमस्ते जी, क्या हाल चाल आप सबके। I hope आप सब लोग खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने channel beauty with nature by SUNITA SAINI में बहुत बहुत स्वागत है। तो इस खूबसूरत सी रेमेडी को तैयार करने के लिए हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें चाहिए आधा चम्मच चीनी। फ्रेंड, ये रेगुलर वाली चीनी है, मैंने इसको क्रश नहीं किया। अगर आप क्रश करके लेना चाहते हो तो आप इसको क्रश भी कर सकते हो। चीनी हमारी स्किन को अच्छे तरीके से डीपली क्लीन करती है, यानी कि हमारे चेहरे के ऊपर जो मैल के स्पॉट्स बन जाते हैं, आपने कई लोगों के चेहरे के ऊपर नोट किया होगा कि ऐसे निशान से बन जाते हैं, ऐसा लगता है कि वो मैल है। अगर आपके फेस के ऊपर भी ऐसी प्रॉब्लम है तो ये बहुत अच्छे तरीके से उसको साफ़ कर देगी, क्योंकि ये एक माइल्ड एक्सफोलेटर होता है, यानी कि ये हमारे चेहरे की ऊपर जो डेड स्किन की लेयर है उसको निकाल देगी। अब मैं इसमें ऐड करूंगी चुटकी भर कस्तूरी हल्दी। फ्रेंड्स, अगर आपके पास कस्तूरी हल्दी नहीं है तो आप यहाँ पर किचन वाली हल्दी का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन आपने वो भी चुटकी भर लेनी है। आप चाहे कस्तूरी हल्दी ले लीजिए, चाहे आप नॉर्मल हल्दी ले लीजिए, ये दोनों ही फेस को वॉश करने के बाद अगर ज़्यादा डल जाए तो अपना स्टेन छोड़ देती हैं, चेहरा येलो कलर में दिखाई देने लग जाएगा, ऐसा लगेगा जैसे आप बीमार हो, चेहरे के ऊपर glow नहीं आएगा। लेकिन अगर हम इसकी मात्रा का ध्यान रखते हैं तो ये हमारे चेहरे के रंग को निखारती है, दाग धब्बों को भी लाइट करती है, चेहरे के ऊपर बहुत प्यारा glow लेकर आती है। अब मैं इसमें ऐड करूंगी एक कैप्सूल विटामिन ई ऑयल का। अगर आप विटामिन ई नहीं लेना चाहते तो आप यहाँ पर तीन से चार बूंदे नारियल के तेल की ले लीजिए या बादाम के तेल की, जो भी तेल आपको सूट करे आप वो वाला तेल इसमें ऐड कर सकते हो। विटामिन ई हमारे चेहरे के दाग धब्बों को लाइट करता है, ये हमारी स्किन जो डैमेज हो जाती है उसको रिपेयर करता है, सूरज की हानिकारक किरणों से हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करता है। ठीक है जी, अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच Masoor Dal का पाउडर। फ्रेंड, ये लाल Masoor Dal का पाउडर है। अगर आपके पास Masoor Dal का पाउडर नहीं है तो आप, आपके पास लाल Masoor Dal होगी उसको आप ग्राइंड करके छान लीजिए, आपका पाउडर तैयार हो जाएगा। ठीक है जी, लाल Masoor Dal हमारे स्किन के रंगत को निखारती है, ये हमारे स्किन की टोन को एक से दो शेड लाइट कर देती है। यानी कि जो लोग अपने रंग को साफ़ करना चाहते हैं वो Masoor Dal का ज़रूर इस्तेमाल करें। ये हमारी स्किन को नमी भी देती है, यानी कि हमारे चेहरे को ड्राई होने से भी बचाती है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच हनी।
हनी नेचुरल तरीके से हमारी स्किन को मॉइस्चराइज़ करेगा। इसमें एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। अपने इसी गुण की वजह से चेहरे के ऊपर एक्ने मुहासों को आने से रोकता है। ये anti aging से भी भरपूर होता है। अब हमने इसकी एक पेस्ट तैयार करनी है। इसके लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कच्चा दूध। फ्रेंड्स, अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप इसकी पेस्ट को तैयार करने के लिए गुलाब जल लीजिए या सादे पानी से इसकी पेस्ट को तैयार कर लीजिए। और अगर आपकी स्किन ड्राई है या नॉर्मल है तो आप इसकी पेस्ट को कच्चे दूध से ही तैयार कीजिए। कच्चा दूध हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज़ करता है। ये anti aging से भरपूर होता है। अपने इसी गुण की वजह से ये हमारे चेहरे को बूढ़ा होने से भी बचाता है। ठीक है जी, अब हमने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड, जब तक ये चीनी घुल रही है तब तक हम अपने फेस को साफ़ कर लेते हैं। मैं अपने फेस को साफ़ करने के लिए कच्चे दूध का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो जैसा कि मैं हमेशा बताती हूँ कि आप अपने फेस को किसी, अपने किसी फेवरेट फेस वॉश से पहले वॉश कीजिए या गुलाब जल से वॉश कीजिए, उसके बाद ही इस रेमेडी का इस्तेमाल कीजिए ताकि आपकी स्किन को रेमेडी के पूरे benefit मिले। क्योंकि धूल मिट्टी या मेकअप की वजह से स्किन के जो पोर्स होते हैं वो बंद हो सकते हैं। और अगर आपने ऐसे ही अपने फेस के ऊपर face pack लगा लिया तो आपकी स्किन खूबसूरत होने की बजाय और ख़राब हो जाएगी। एक्ने मुहासे निकलने का डर बढ़ जाता है, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स होने का डर बढ़ जाता है। ठीक है जी फ्रेंड्स, फेस साफ कर लिया है। अब आप चाहो तो अपने फेस को पानी से भी वॉश कर सकते हो, लेकिन मैं अपने फेस को पानी से वॉश नहीं कर रही। मैं डायरेक्ट ही अपने फेस के ऊपर अपनी रेमेडी लगाऊंगी। अब पहले इसको थोड़ा मिक्स कर लें, चीनी के अभी भी इसमें मुझे कण लग रहे हैं। फ्रेंड, जब भी आपने इस रेमेडी का इस्तेमाल करना है, मेक श्योर इसमें जो हमने चीनी डाली है वो अच्छे तरीके से घुल जाए, क्योंकि चीनी के जो क्रिस्टल्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं जो हमारी स्किन को नुकसान पहुंचा सकते हैं। क्योंकि कई बार लगाते लगाते चेहरे के ऊपर रगड़ भी लग जाती है ना, उससे हमारी स्किन छिलने का ख़तरा बढ़ जाता है। इसीलिए पहले आप चीनी को अच्छे तरीके से घोल लें, उसके बाद ही इस्तेमाल करें और इसको फिर अपने पूरे फेस के ऊपर लगा लें। फ्रेंड्स, आपसे यहाँ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा कीमती है, मुझे बूस्ट देता है, मुझे मोटिवेशन देता है कि मैं आप सभी के लिए और अच्छी अच्छी वीडियो बनाऊं और आप ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो का benefit उठा पाएँ। और फ्रेंड्स, ये भी ज़रूर बताइएगा कि आप किस सीट से मेरी वीडियो देखते हो, बहुत ही अच्छा लगता है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और पास बने बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब मैं नई वीडियो डालूं उसकी नोटिफिकेशन आपको बहुत ही आसानी से मिल जाए और आप ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियो का benefit उठा पाएँ। फ्रेंड्स, आप इसका रेगुलर इस्तेमाल करके देखिए, आपकी स्किन बेहद खूबसूरत हो जाएगी। आप अपनी आंखों के सामने अपनी स्किन को खूबसूरत होते देखोगे।
फ्रेंड्स, आप होम रेमेडीज़ ज़रूर यूज़ किया कीजिए, लेकिन इसके साथ साथ आपने अपने खाने पीने का भी पूरा ध्यान रखना है, नाइट skin care का पूरा ध्यान रखना है। रात को जब भी आप सोते हो अपने फेस को वॉश ज़रूर किया कीजिए और उसके बाद अपने फेस के ऊपर कोई ना कोई नाइट क्रीम, चाहे वो anti aging cream हो, विटामिन ई क्रीम हो या विटामिन सी। अगर आपके चेहरे के ऊपर दाग धब्बे हैं तो आप विटामिन सी क्रीम का ही ज़्यादा यूज़ करना और ऐसे फूड अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना जिनके अंदर विटामिन सी भरपूर मात्रा में हो। आपके चेहरे के ऊपर glow को बनाए रखने के लिए और स्किन को लंबे समय तक यंग रखने के लिए सिर्फ होम रेमेडीज़ काफ़ी नहीं है। इसके आधा काम आपका होम रेमेडीज़ करती हैं और आधा काम आपकी डाइट करती है। ठीक है जी। फ्रेंड्स, इस रेमेडी का इस्तेमाल हर स्किन टाइप के लोग कर सकते हैं। बस वो लोग ही इसका इस्तेमाल ना करें जिनको इस रेमेडी में डाले गए किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है, या तो वो उस इंग्रेडिएंट को स्किप कर दें या पैच टेस्ट करके देखें, उसके बाद ही यूज़ करें। आपने इस रेमेडी का इस्तेमाल हफ्ते में सिर्फ तीन दिन करना है। पंद्रह से बीस मिनट इसको अपने फेस के ऊपर लगा छोड़ दीजिए और उसके बाद सादे पानी से वॉश कर लीजिए। वॉश करने के बाद स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर कीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैंने भी रेमेडी लगा ली है। अब मैं आपको मिलती हूँ दस मिनट के बाद। देखिए फ्रेंड्स, दस मिनट हो गए, मैं साफ़ करके दिखाती हूँ, आप रिज़ल्ट देखिए। अब मैं अपने फेस को वॉश करके आती हूँ और आपको दिखाती हूँ इसका फाइनल रिज़ल्ट। रिज़ल्ट देख सकते हो, बहुत ही खूबसूरत रिज़ल्ट है। अब टाइम अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने का। मैं अपनी स्किन को मॉइस्चराइज़ करने के लिए अपनी मलाई की क्रीम का इस्तेमाल कर रही हूँ। फ्रेंड्स, कोई भी आप फेस पैक लगाते हो ना, फेस को वॉश करने के बाद स्किन को मॉइस्चराइज ज़रूर किया कीजिए, ताकि आपने जो फेस पैक लगाया है उसके सारे गुण आपकी स्किन के अंदर लॉक हो जाएं और आपको आपके फेस पैक के अच्छे रिजल्ट मिलें। ठीक है जी, देखिए तो आप भी इस प्यारी सी अमेजिंग सी रेमेडी को बनाएं और अपनी स्किन को फ्लॉलेस spotless बनाएं। तो फिर मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।